मैं तो गन्ना लाई रे अलबेले तांगे वाले।
लंबा है मैडम लंबा, तेरी जान कसम ले लंबा।
सो गाइज, आज तुम्हें मैं सौ रुपीस का इतना तगड़ा माल बताने वाला हूँ जो एक अंडररेटेड गेम है, जिसका मेन कैरेक्टर ऐसा वैसा नहीं बल्कि इतना फाड़ू है जो कितने भी लौंडों को मार सकता है अकेले, in hand to hand combat और in gun fights. In short ये बंदा जॉन विक का चाइनीज वर्जन है and his name is Wei Shen. So hello guys, मैं हूं zassar और स्टार्ट करते हैं अंडररेटेड गेम्स के न्यू एपिसोड का एंड स्वागत है आप सभी का। एंड आज हम लोग रिव्यू करेंगे sleeping dogs डेफिनेटिव एडिशन का, जिसे मैंने ग्यारह साल बाद खेला है एंड ये गेम मुझे बहुत पसंद आई। हालांकि कुछ एट्रोशियस चीजें भी हैं बट स्टिल ओवरऑल तुम्हें एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस देती है। Let's start with the world setting. अब देखो गाइस, ये गेम बहुत ज्यादा ब्यूटीफुल है। ये गेम सेट है हांगकांग में, जहां ट्रायड के अंदर आपस में छोटे छोटे गैंगवार्स होते रहते हैं। सिटी पूरी करप्ट हो गई है, लड़कियों की तस्करी और ड्रग्स डीलिंग बहुत ही ज्यादा कॉमन हो चुकी है। बट इन सब के बावजूद तुम्हें इस जगह की इसकी कल्चर्ड ब्यूटी दिखती है इसके बिल्डिंग्स में एंड गेम की पूरी की पूरी एटमोस्फेयर में। एंड सिर्फ यही नहीं, colour tone of this game is played another important role to differ it from any other open world game. तो भाई तुम्हें एक मोटा मोटा आइडिया मिल गया होगा, इसकी वर्ल्ड सेटिंग ऊपर से ब्यूटीफुल है बट अंदर इतनी ही रॉटन because game का वो थीम है। Now let's move to the next point, characters. भाई साहब, हर एक कैरेक्टर जो गेम में है उसकी यूनिक पर्सनैलिटी है, जिससे जब आप लोग गेम में मिलोगे तब आपको पता चल जाएगा। जैसे कि ये कैरेक्टर कितना ज्यादा फारू है और ये कैरेक्टर कितना ज्यादा फुद्दू, एंड इस चीज की आइडिया तुम्हें गेम पूरे तरीके से देती है। एंड भाई अब बात करें कि कैरेक्टर डेवलपमेंट कितना ज्यादा बढ़िया था गेम में, तो यार कुछ ऐसे इमोशनल मोमेंट्स थे जो कि भाई आपको अंदर से गिल्ट में डाल देते हैं कि यार ये आपने गलत किया है अपने ही दोस्तों के साथ। ओ सॉरी गाइस, स्पॉइलर थोड़ी सी चल गई, but you guys got my point. Now भाइयों अब बात करें मेन स्टोरी की, then भाइयों देखो यहाँ इसकी बैक स्टोरी पहली थी कि यहाँ के कुछ लोगों ने उसकी बहन के साथ उल्टा सीधा कारनामा किया था जो वे शैन के दिमाग में अभी भी है, एंड ये अपना कुछ पर्सनल ग्रज भी होल्ड करता है against some gang leaders of Hong Kong. But कुछ कारणवश इसे अमेरिका जाना पड़ा and after that he became an undercover cop, जो अब वापस आ चुका है अपनी सिटी में, जहां वो अपना पर्सनल ग्रज तो निकालेगा ही बल्कि इन गैंग्स को भी मजा चखाएगा। अब भाई ये स्टोरी मैंने एकदम शॉर्ट में समझाई है ताकि कोई स्पॉइलर ना मिले, ना ही आपको कुछ उसका आइडिया रहे। Let's jump to the main topic, game play. When I say the word masterpiece, I mean this game. भाइयों ये टोटली कोट है भाई in terms of game play, क्योंकि यार इन्होंने इस गेम को बहुत ज्यादा इंगेजिंग बनाया है। देखो सबसे पहले कह दूं, अगर किसी ने इसको जीटीए बोला है मैं उसका सर फोड़ दूंगा, क्योंकि ये गेम एकदम डिफरेंट है जीटीए से है। एंड इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है इसकी हैंड टू हैंड कॉम्बैट। मतलब भाई क्या ही सेटिस्फैक्शन लेवल है यार, बहुत ही ज्यादा तगड़ा। एंड ब्रो बैटमैन से थोड़ा सा नीचे है बट बढ़िया है। एंड इसमें फिर आती है इन्वायरमेंट इंटरेक्शन, एंड ब्रो जो इसमें ब्रूटैलिटी देखने को मिलती है भाई साहब ए वन। फिर जब गेम आपको थोड़ी सी एकदम इतू सी आ, कैसे समझाओ, हाँ इस बंदे की दिमाग की जितनी बोरिंग लगने लगेगी तभी इसकी ऑसम गन प्ले आ जाती है जो परफेक्ट बैलेंस बना के आपको देती है, जिससे कॉम्बैट बहुत ज्यादा इंगेजिंग रहता है पूरे गेम में। और यही नहीं, सबसे मजेदार चीज आती है when we do the chase scene. भाई साहब parkour of this game is good, better than this whole franchise. अरे मजाक कर रहा था, बट पार्कोर सच में बहुत ज्यादा बेहतरीन है। बहुत बातें कर ली गेम प्ले की, अब थोड़ी सी टाइम देना चाहूंगा पजल्स ऑफ this game के ऊपर। They are good and learning path of the puzzles are good too. And puzzles थोड़े से गेम में इरिटेटिंग थे फर्स्ट हाफ में, एंड भाइयों जब आप उसे सीख जाओगे तब आप उसे बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हो। एंड इसमें बहुत से वैरायटी के पजल्स भी देखने को मिले एंड ओवरऑल गेम प्ले में बहुत ही ज्यादा अच्छा पैकेज था। वेल गाइज I guess बहुत सी बातें हो गई है एंड आपको एक आइडिया मिल गया होगा ये गेम एक मास्टरपीस है। एंड सेल में इसकी प्राइस ऑलमोस्ट हंड्रेड रुपीज हो जाती है एंड मैंने इसको सिक्सटीन आवर्स दिया है एंड डी एल सी भी कंप्लीट कर ली है और साइड मिशंस भी बहुत कर लिए एंड मेरे को ये पैसा वसूल गेम लगा। बट देखो ये गेम अंडररेटेड रह कैसे गई, because of less cell. बहुत को इस गेम के बारे में पता ही नहीं चला जब आए थे। इन शॉर्ट स्पॉटलाइट में गेम आई ही नहीं। एंड अब चलते कुछ अनप्लीजेंट चीजों पे जो गेम ने मेरे को एक्सपीरियंस कराया। एंड इसमें सबसे बड़ा हाथ है कैमरा वाइल्ड ड्राइविंग। गेम की ऑटोमेटिक कैमरा सेंटर में आने की कोशिश करती है एंड सेम टाइम मैं मैनुअली लाता हूँ जिससे कैमरा एंगल बहुत ज्यादा बिगड़ जाती है एंड ये तुम्हारे साथ बहुत बार होगा एंड जिससे कभी कभी तुम बहुत ज्यादा चिढ़ जाओगे, स्पेशली कॉप्स जब आपको चेज कर रहे होंगे। And second thing, driving is so much unrealistic. अपने हिसाब से तो ठीक देती है गेम एंड ब्रेक्स वगैरह करके तुम्हें मजा भी आएगा, but you will feel like कि यार no it's not good. Third thing is movement and इसके साथ भी वही कैमरा सेंटर वाली प्रॉब्लम हो जाती है। अब इन तीनों चीज के अलावा हंड्रेड रुपीज में मेरे को इससे बढ़िया गेम नहीं मिल सकता था, not even in hundred years. So that's all for this masterpiece. And भाइयों ये must buy and must play game है and it's not G T A. जो इसे gta बोल रहा है then समझ जाना लॉन्डन ने बस पूरी जिंदगी एक ही गेम खेली है gta, उसके अलावा कुछ नहीं, क्योंकि अगर खेला होता तब पता चलता how much different is this game from G T A. खैर that's it for this video. भाइयों अगर आप लोगों को मेरे साथ जुड़ना है then follow कर लो इंस्टाग्राम पे एंड डिस्कॉर्ड पे, जहां मौज मस्ती रुकती नहीं है। एंड यार वीडियो अच्छी लगी है then like share और सब्सक्राइब जरूर करना और जो चाहो वो कमेंट कर सकते हो। Till then thanks for watching and मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।